नमस्ते जनता। सो, इस वीडियो में मैं ध्रुव भैया के कुछ ट्वीट्स, पोस्ट या वीडियोस दिखाऊंगा जहां पे उन्होंने फेक न्यूज़ शेयर करी है या फिर वन साइडेड फैक्ट्स बता करके दूसरी साइड पूरी तरह से छुपा दी है और उनके कुछ हिपोक्रेसी के बारे में हम बात करेंगे। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ चीज़ें क्लियर करना चाहता हूँ। लाइक बहुत से लोग कहेंगे कि भाई तू उसकी पुरानी चीज़ें उठा करके अब दिखा रहा है तो उनका कोई मतलब नहीं बनता। तो ठीक है, मैं भी एग्री करता हूँ कि समय के साथ लोग बदलते हैं, सोच बदलती है और पुराने टाइम में लाइक सब गलती करते हैं और पुरानी चीज़ों को अब से कंपेयर नहीं करना चाहिए। बट ध्रुव भैया खुद वही काम करते हैं। जब अर्नब गोस्वामी की बात आती है तो वो उनकी कई साल पुरानी क्लिप उठा करके अब से कंपेयर करते हैं। तो जब वो कर सकते हैं तो हम क्यों ना करें। प्लस इस वीडियो में मैंने उनके लेटेस्ट ट्वीट्स, पोस्ट भी कई सारे दिखाए हैं। ऐसा नहीं है कि सारे ही चार पाँच साल पुराने हैं। फिर शायद कुछ लोग कहें कि भैया तू चेरी पिकिंग कर रहा है, तो देखो चेरी पिकिंग ध्रुव भैया खुद भी करते हैं, ठीक है। तो जब वो कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं।
मोदी जी हमको हिस्ट्री का पाठ पढ़ा रहे थे, स्पेशली कांग्रेस की हिस्ट्री में।
Nineteen eighty, nineteen ninety one, nineteen ninety eight, nineteen ninety nine, ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे का। मैं इस सदन को याद कराना चाहता हूं, उन्नीस सौ निन्यानवे, तीन साल पहले अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार ने दो हज़ार चौदह में।
फिर कुछ लोग कहें कि भाई तू dhruv rathee की दस पंद्रह मिनट की बड़ी वीडियो में से इतना पोर्शन कट करके उसे आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट वे में दिखा रहा है, तो वो भी गलत है। अच्छा, तो ये सेम चीज़ ध्रुव भैया भी करते हैं। जब भी वो गोदी मीडिया की बात करते हैं तो मीडिया चैनल्स तो दिन भर न्यूज़ दिखाते हैं, बट वो क्या करते हैं, सिर्फ उनका कुछ पार्ट कट करके आपको दिखाते हैं कि देखो गोदी मीडिया हेट फैला रहा है। और जो गोदी मीडिया सही बात करता है वो कभी दिखाते हैं आपको। और ध्रुव भैया ने कई बार ऐसा किया है कि मोदी जी की पूरी पचास साठ मिनट की स्पीच में से जरा सा पोर्शन कट करके पोस्ट कर दिया और कह दिया देखो ये ये चीज़ें हैं। वो भी ये कई बार करते हैं। और हाँ, मैं मानता हूँ कि लोग जानबूझ के क्लिप कट करके आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट चीज़ें दिखाते हैं, बट that doesn't mean कि आप हर बार यही आर्ग्यूमेंट दो जब जब आप पर क्वेश्चन किया जाए। दूसरी बात, कुछ लोग कहेंगे कि भाई आम आदमी पार्टी को सपोर्ट करने में बुराई क्या है। कोई बुराई नहीं है भाई। मैं ध्रुव भैया को इसलिए क्रिटिसाइज नहीं कर रहा कि वो आम आदमी पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं। There is nothing wrong in supporting any political party, चाहे वो कांग्रेस हो, बी एस पी हो, सपा हो, बी जे पी हो, आप हो, कोई भी हो, कोई दिक्कत नहीं। दिक्कत कहाँ आती है जब वो अपनी बायो में लिखते हैं कि वो पॉलिटिकली सेंट्रिस्ट हैं। वो वीडियोज इस तरह से बनाते हैं कि जैसे वो न्यूट्रल हैं बड़ा और वो किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं करते, बट एक्चुअल में वो आम आदमी पार्टी को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। तो ये उनकी हिपोक्रेसी की आलोचना कर रहा हूँ मैं, ना कि आम आदमी पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं इस वजह से। वो बहुत स्मार्टली लोगों को बताते हैं कि भैया बी जे पी को वोट मत दो और आम आदमी पार्टी को वोट दो। तो ये इतना चीप ट्रिक्स क्यों खेल रहे हो, सीधे बोल दो ना कि मैं आम आदमी पार्टी का सपोर्टर हूँ, कोई गलत बात थोड़ी ना है। कुछ लोग शायद कहें कि भैया dhruv rathee ने पाँच हज़ार से ज़्यादा ट्वीट्स कर रखे हैं, तो अगर उनमें से डेढ़ दो सौ में उन्होंने कोई फेक न्यूज़ फैला दी या कुछ गलत बात बोल दी तो क्या दिक्कत है, इंसान है, गलती हो गई होगी। हाँ सही बात है, मैं भी मानता हूँ कि भाई इंसान से गलती हो जाती है और हर कोई पास्ट में भी गलती करता है। बट उन्होंने आज तक जितनी भी फेक न्यूज़ फैलाई है वो सारी की सारी निन्यानवे परसेंट या तो बी जे पी के अगेंस्ट है या फिर हिंदूज के अगेंस्ट है या तो फिर वो जो राइट विंग मीडिया चैनल्स है जिन्हें वो गोदी मीडिया कहते हैं उनके अगेंस्ट में है। और अगर इसी लॉजिक से जाएं तो जिन्हें वो गोदी मीडिया कहते हैं वो तो पंद्रह बीस साल से लगे पड़े हैं, डेली न्यूज़ दिखाते हैं, तो वो उन्हें भी ये बताते हैं कि भैया ये सिर्फ फेक न्यूज़ फैलाते हैं या कम्युनल हेट फैलाते हैं।
तो ऐसे तो फिर ध्रुव भैया भी गलत हुए ना। और मोस्ट कॉमन सवाल जो आता है वो ये कि भैया जब सेंटर में और आधी से ज़्यादा स्टेट्स में मोदी सरकार रूल कर रही है तो सवाल क्या मायावती से पूछेंगे? बिल्कुल सही बात है भाई, मोदी से ही सवाल किया जाएगा, बट रूल तो आम आदमी पार्टी भी कर रही है दिल्ली में। आपने कितनी बार उनसे सवाल किया और फेक न्यूज़ भी उन्होंने फैलाई है, झूठ भी उन्होंने बोला है, फिर भी आपने कितनी बार उनसे सवाल किया। और ठीक है, आप आम आदमी पार्टी सपोर्टर होते तो आप सवाल नहीं करते, बट आप पॉलिटिकली सेंट्रिस्ट हैं तो सवाल क्यों नहीं किया? बट रियलिटी ये है कि आप आम आदमी पार्टी के कट्टर सपोर्टर हो और बीजेपी के कट्टर विरोधी हो। आप एक्सेप्ट कर लो कि ठीक है मैं लेफ्टिस्ट हूँ, मैं आम आदमी पार्टी का सपोर्टर हूँ, तो फिर आप बीजेपी को क्रिटिसाइज़ करोगे, मुझे कोई परेशानी नहीं होगी। एंड I hope कि dhruv rathee के फैंस अब मुझे कमेंट्स में अंधभक्त नहीं बोलेंगे। मैंने कहीं भी गलती करी हो तो मुझे पर्टिकुलर मिनट और पर्टिकुलर सेकंड बताओ कि कहाँ गलती है, मैं उसे क्रॉस चेक करूँगा। अगर सही में गलती होगी मैं उसे बिना कोई झिझक के एक्सेप्ट कर लूँगा कि हाँ भाई मेरे से गलती हुई है, मैं उसे अपडेट कर दूंगा कमेंट में या स्टोरी में डाल के अपडेट कर लूँगा। और अगर पूरी वीडियो लास्ट तक देखने के बाद भी तुम मुझे अंधभक्त बोलते हो तो एक्चुअल में तुम अंधे सपोर्टर हो ध्रुव भैया के, कि उनकी इतनी सारी गलतियां तुम्हें नहीं दिख रही। हेल्दी क्रिटिसिज्म मेरे लिए ऑलवेज welcome है। और पार्ट वन के कमेंट सेक्शन में बहुत से ध्रुव भैया के फैंस बोल रहे थे कि असली dhruv rathee को बोला हिम्मत है तो ये क्या उसकी नकल उतार रहा है। तो पहली बात तो पैरोडी भी एक काइंड ऑफ आर्ट है। तो आज मैं एक उन्नीस साल का बच्चा उन्हें चैलेंज दे रहा है, चैलेंज तो क्या मतलब इन्वाइट कर रहा है कि हाँ वो मेरे साथ वन टू वन लाइव आएँ और मैं उनसे कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा, वो मेरे को उनसे लाइव जवाब दें। अगर वो आ जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, डेट और टाइम हम लोग डिसाइड कर लेंगे।
Krishna is a very popular Hindu god, and Radha was his number one wife or number one girlfriend, I guess you'd call her. He had a few girlfriends. So Manu, why don't you like Krishna?
Because he was a womanizer.
Ho ho ho.
Lallan top के जो ग्राउंड रिपोर्टर थे उन्होंने कुछ आई विटनेसेस से बात करी जो इस चीज को कंफर्म करते हैं कि एक फार्मर को एक्चुअली में सीधा गोली मारी गई है, सिर्फ गाड़ी नहीं चढ़ाई गई है।
कर रहे हैं उधर भी उड़ा रहे हैं लोगों को। फिर उन्होंने एक गोली चलाई तो पहला हमारा किसान शहीद हुआ, उसके सिर पे गोली मारी।
सिर पर गोली लगी है किसी
हाँ जी, वो हमारे पास बॉडी पड़ी।
देखो, कोई भी जर्नलिस्ट भी आज के टाइम पे उनके अगेंस्ट खड़े होकर बोलता है, जैसे Atish Taseer ने किया तो टाइम मैगजीन में एक आर्टिकल लिखा उसने और उसको इंडिया की सिटीजनशिप नहीं दे रहे। I, I volunteered for them in two thousand fifteen.
Yeah. Tell me more about that.
Yeah, I made, uh, I edited a video for them and I did some graphic designing for them. आप सोचोगे अब अरविंद Kejriwal का नाम कैसे आ रहा है इस कंप्लेन में? इसका सिर्फ एक ही रीजन है जो कि चौथे पॉइंट में मेंशन है, क्योंकि उन्होंने मेरे वीडियो को रीट्वीट किया।
वो वाला थोड़ा थ्योरेटिकल है, कॉर्पोरेट वाला जो आप बोल रहे थे ना, अच्छा। काफ़ी थ्योरेटिकल है, इसलिए उसमें मैं नहीं चला। अच्छा। तो एक तो उसमें ये जितना मिडिल क्लास है वो एंटी हो जाएगा कि हम प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ हैं, कंपनियों के खिलाफ, वो मेरे दिमाग में नहीं आ रहा था। उस डिबेट में मैं पढ़ नहीं रहा था जानबूझ के। बाकी
और ये जो हाशिए पर जो अस्सी फीसदी समाज है इसमें इसमें अब आ जाइए ना, उसको वोट बैंक थोड़ी है ना सर, देश भर में।
इसमें बोलेंगे, बिल्कुल ये बोला भूल गया मैं, ये बोलूँगा।
और ये हाँ उसमें वो सब अगर हम उनके लिए कर रहे हैं।
मैं ये नहीं कहना चाह रहा कि ये सारे प्राइवेट वाले कर रहे हैं और कोई भी सरकार आ जाए प्राइवेट से कमीशन लेगा, हम पूरे प्राइवेट सेक्टर को नकार देंगे।
ओके, बहुत क्रांतिकारी, बहुत ही क्रांतिकारी
उसी पे ज़्यादा चला दीजिएगा।
नहीं, वो चलेगा भाई, हम तो भगत सिंह वाला हिस्सा जो है चल गया, साला बड़ा रिएक्शन आएगा इसमें, बहुत रिएक्शन आएगा भगत सिंह वाले का।
I'm just saying, you're, you're obviously a A A P supporter.
लेकिन नहीं, मैं आप सपोर्टर नहीं बोल सकते आप मुझे।
आपने एक भी आप की निंदा नहीं की कभी।
मुझे लगा ही नहीं कि कभी निंदा करनी चाहिए वहां पे। ये भी कह सकते हैं कि मैंने कभी एस पी की निंदा नहीं करी, कभी मैंने बी एस पी को क्रिटिसाइज नहीं करा। पार्टीज की कमी थोड़ी है ऐसे।
हाँ, लेकिन आपने आपका जिक्र किया है, you have mentioned them, but in a positive light.
हाँ हाँ हाँ, जैसे जैसे दिल्ली में आप, मैं दिल्ली का रहने, दिल्ली के अराउंड ही रहता हूँ, मैं बेसिकली वहीं बॉर्न एंड ब्रॉट अप हुआ हूँ।
You have never been critical of them.
तो आप आम आदमी पार्टी दिल्ली की पार्टी है, तो जहां जहां मुझे लगा कि उनकी बात करनी चाहिए मैंने करी, लेकिन मुझे कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं लगा कि इन्होंने ये गलत, इतना नेगेटिव डिसीजन था कि इस पे बोलना चाहिए मुझे।
पार्टी कभी धर्म की राजनीति नहीं करती, आम आदमी पार्टी कभी जाति की राजनीति नहीं करती। हमारे लिए सब इंसान हैं, बराबर है।
आम आदमी पार्टी ने तय किया है कि हम आने वाले विधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री का चेहरा भंडारी समाज के किसी व्यक्ति को बनाएंगे। पार्टी ने यह भी तय किया है कि आने वाले चुनाव के लिए उप मुख्यमंत्री कैथोलिक समाज से रहेंगे।
हमारे धर्मगुरु आप सल्लम की शान में गुस्ताखी करे। शरीयत अगर यहाँ होती तो इस शख्स को सरेआम इसकी गर्दन काट कर, ज़ुबान काट कर लटका दिया जाता।
छठ में चूंकि अर्घ देने के लिए पानी में उतरना पड़ता है, पानी में जब आप उतरेंगे तो अगर एक आदमी को भी उसमें कोरोना हुआ तो वो सारा पानी जो है वो इन्फेक्ट हो जाएगा और सबको बहुत तेज़ी से कोरोना फैल सकता है अगर आ, वो की है। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए, लोगों की चिंता करते हुए, लोगों के सेहत की और उनकी जान की चिंता की वजह से हमने ये कदम उठाया है।
यमुना हमारे लिए पवित्र नदी है। यमुना के दोनों तटों पर छोटी छोटी झील बनाई जाएंगी और मुझे उम्मीद है आप हमें पाँच साल दीजिए, पाँच साल में यमुना को इतना खूबसूरत बना देंगे कि आप अपने बच्चों के साथ पिकनिक मनाने के लिए यमुना के तट पर जाना शुरू करें। पाँच साल के अंदर अपने को ऐसे करना है कि दिल्ली के एक एक व्यक्ति को यमुना के तट के ऊपर लाना है और अपने को यमुना साफ करनी है, यमुना नदी भी साफ करनी है। इसकी भी मैंने पूरी प्लानिंग करी है। यमुना नदी के अंदर चार पांच साल के अंदर आपको गोता लगवा देंगे, नला देंगे आपको। यमुना बड़ी गंदी है। गए हो यमुना पे? कौन कौन गया यमुना पे? बहुत गंदी है यमुना, उसमें सारा सीवर जाता है, सारा इंडस्ट्री का पानी जाता है, इंडस्ट्री का वेस्ट जाता है।
बेरोजगारी जो एक बहुत बड़ा संकट है, बहुत बड़ा मुद्दा है, उस बेरोजगारी के खिलाफ रोजगार गारंटी रैली उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में आने वाली अट्ठाईस नवंबर की तारीख को आयोजित की गई है, जिसमें पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal जी शामिल होंगे और उत्तर प्रदेश के नौजवानों को रोजगार की गारंटी के संबंध में अपनी घोषणा, अपनी अपना वादा, अपना ऐलान करें।
शुरुआत में जब ये खबर आई थी कि चार फार्मर्स मारे गए हैं जब उनके ऊपर गाड़ी चढ़ा दी गई, तो मीडिया ने इस पूरी चीज को इग्नोर करने की कोशिश करी और चौबीस घंटे वो आर्यन खान वाली खबर को चलाया गया। आप ट्वीट्स देखोगे कितने ढेरों ट्वीट्स किए गए इन, इन मीडिया चैनल्स के ट्विटर अकाउंट्स के द्वारा आर्यन खान वाली खबर पर, और फार्मर्स प्रोटेस्ट को लेकर कुछ भी देखने को नहीं मिला था उस वक्त। आज तक ने सिर्फ उस रात और सुबह तक करीब नब्बे ट्वीट्स किए सिर्फ इस एक खबर के ऊपर। एक दूसरा सवाल यहां पर लोग उठाते हैं एन सी पी, कांग्रेस और शिवसेना के ऊपर कि कैसे एन सी पी, कांग्रेस की और शिवसेना की अलग अलग आइडियोलॉजीज हैं और फिर भी ये साथ में एक अलायंस बना रहे हैं, तो क्या तुक बनता है ये अलायंस बनाने का? शिवसेना की जो आइडियोलॉजी है उससे शिवसेना के सपोर्टर्स, उससे कांग्रेस के सपोर्टर्स एग्री नहीं करते, और कांग्रेस की जो आइडियोलॉजी है उससे शिवसेना के सपोर्टर्स एग्री नहीं करते।
तो ये अलायंस कैसे टिकेगी? ये तो एक अनस्टेबल गवर्नमेंट बनेगी यहां पर। मेरी राय में ये कोई इतनी गलत चीज नहीं है कि ऑपोजिंग आइडियोलॉजी वाली पार्टीज साथ में मिलकर आकर एक सरकार बनाए, एज लॉन्ग एज ये सरकार स्टेबल बनी रहे और इनके बीच में एग्रीमेंट रहे। क्योंकि होता क्या है ऐसे केस में, जो आइडियोलॉजीज होंगी वो कहीं पे ओवरलैप करेंगी और वो जहां पर ओवरलैप करेंगी वो एक मॉडरेट व्यू पॉइंट्स होंगे चीजों के। तो दोनों तरफ से जो एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी के व्यू पॉइंट्स हैं वो अबैंडन कर दिए जाएंगे और दोनों पार्टीज मिलकर ऐसी चीजों पर काम करेंगे जिससे मेजोरिटी ऑफ जनता एग्री करती हो, जिसपे शिवसेना के सपोर्टर्स और कांग्रेस सपोर्टर्स दोनों साथ में एग्री करते हो। अब यहां पर दोस्तों मैं आपसे पूछना चाहूंगा, आपको क्या लगता है कौन यहां पर सही है, कौन यहां पर लालची हो रहा है, सचिन पायलट या अशोक गहलोत? मेरी राय में एक चीज बड़ी साफ है, हमें अभी तो पता नहीं क्या इसका रिजल्ट निकलने वाला है, लेकिन वेट करके देखते हैं। अगर सचिन पायलट ने एक नई पार्टी बनाई तो मेरी तरफ से उनके लिए बहुत रिस्पेक्ट है कि वो अपने नए पाथ पर जाना चाह रहे हैं, लेकिन अगर वो बीजेपी ज्वाइन करते हैं तो मैं रिस्पेक्ट नहीं करूंगा उनकी इतनी, क्योंकि एक ऐसी पार्टी से निकल के ऐसी पार्टी ज्वाइन करना जो बिल्कुल ही ऑपोजिट आइडियोलॉजी की है, इससे बस ये साफ होता है कि आप पैसे और पावर के पीछे भाग रहे हो, आपकी कोई आइडियोलॉजी नहीं है। प्रफुल्ल के पटेल गुजरात स्टेट से आते हैं और गुजरात में अल्कोहल बैंड है बिहार की तरह, तो आप सोचोगे कि उनकी जो थिंकिंग होगी उसी थिंकिंग को लक्षद्वीप में भी अप्लाई करेंगे, लेकिन नहीं, लक्षद्वीप में एक्चुअली में अल्कोहल पहले से ही बैंड थी। प्रफुल्ल पटेल ने उसका उल्टा ही किया। अभी तक सिर्फ लक्षद्वीप के एक आइलैंड के एक रिजॉर्ट पर एक शराब का ठेका था। अब प्रफुल्ल पटेल ने इन रिस्ट्रिक्शंस को हटा दिया और परमिशन दे दी कि और शराब के ठेके खुल सकें लक्षद्वीप के आइलैंड्स पर। मैं था जब हम इंडिया को बड़े बड़े सुपर पावर देशों से कंपेयर करते थे कि इंडिया चाइना से कंपीट कर सकेगा, इंडिया की इकोनॉमिक ग्रोथ चाइना से ज्यादा हो सकती है। लेकिन आज दो हज़ार बीस में हालत यह हो गई है कि चाइना तो कहां का कहां पहुंच गया, बांग्लादेश जैसे देश भी अब इंडिया को पीछे छोड़ने को हो रहे हैं।